पुरी देश और दुनिया में एक ही चर्चा है राम आएंगे 22 जन्वरी को आयोध्या में राम लला की प्राण पतिष्ठा पर सारा जैसे संसार या पुरे देश के तमाम सारे लोग एक टक निगाह लगाए हैं बैठे हैं इंतजार कर रहे हैं कि प्रभु की वो प्राण पति पड़ेगी और ऐसे यग्य में साक्षी बनने के लिए हमारे साथ मौझूद हैं पंडित धिरेंद कृष्ण सास्त्री जैने आप प्यार से कहते हैं अपने बाबा बागेश्वार जी धन्यवाद आपका और आपके सवी दर्शकों का बहुत-बहुत धन्यवाद भया जी ब अंदिर वहीं बनाएंगे अब देख लिए अब लोग बन गया है अब राम लला हम आएंगे कृष्ण जनम भूमी जाएंगे आपके साथ अच्छी बात है कि एक जगे सा दूसरी जगे खोल देते हैं मैं आऊंगा वहां भी आऊंगा लेकिन एक बारता यह राम की यह जो वरतमान समय के लिए वैसे तो राम लला ही प्रीय है राम लला वो निश्चल है लला लला वो निश्चल है राम ही के वर प्रेम प्यारा वही अच्छा लगता है वो प्रीय है लेकिन वरतमान समय में प्रतंचा पर चड़ाए हुए कान तक तीर और वो तीर जो भेदन कर दे अधर्म का, अधर्मियों की उन विचारों का, उन विकारों का, हमें लोगों को नहीं मारना, उनके विकारों का, अपने ही तो सब हैं कि उनको मार रहे हैं, तो को मारेंगे, अपने ही तो ये भी है, वो भी है, ये भी है, ये भी है, ये भी है, सब है, इसलिए विकार बदलने जो है इस देश को वो पूर हो गई और हमारे कोई बिरोधी नहीं हम किसी के बिरोधी नहीं हम सब के हैं और राम सब के हैं यह सिध्धान्त प्रतिपादित हो जाए एक शब्द चला है आजकल राजनीत में भी खुब चलता है कैंटर काया काई काटर राजमीते कुछ देश भक्त खटर हिंदु आप कहा है हम कमानों ताबाती तो पिर कहा है के लिए धनुस किसी तरफ बिलकुल जरूरत है अगर यह जरूरत ना होती तो राम जी क्यों लेते रामड ही क्यों मरता रामड तो प्रतीक है ना उस बुराई का उसी बुराई के प्रतीक जितने लोग हैं उनके अंदर जो बढ़ा हुआ एंकार है उसके लिए यह विग्र है बहुत जरूरी उनक कौन सा हिंदोस्तान हिंदू का कट्टर वाला तो कुछ लोग आपसे सहम जाते हैं डर जरूरी बिना इनामानत जलत जड़ गये तीन दिन भी बोले राम सकोप तब भय बिन होए न प्रीद हम नहीं करें रामायर के रही अब रामायर गलत होगी तो हम बदल जाते हैं बैर न क उस्पा नहीं हमारा कोई सत्र हैं हम किसी के सत्र हम लेकिन विचारों के आपकर आपकी विकारों विचार ठीक है अन प्रीक रोग्यारों को मिटाना घिमल मती करना श्री और negra बार canon तो प्रेम से करें यह रूटाया कुछे नहीं करने रिए कानून हाथ में लेने के लिए प्रोथसाहित नहीं किया हमने अंदोलन की बात ने की हमने कभी चक्का जहम की बात ने की हमने सिर्फ अपने मन की असान्ती के जो उदभाव हैं उन भावों को मिटा करके सदभावों को जगाने की बात की कभी-कभी हैदराबाबदले आपके, खिलाव क्या बोलते हैं, आपंके विचारों से उधर, उध ponieważ में आधार हो जाते हैं और लगता है आूहारइदशिवी मार उधर था उल्लू को दिनसे परहेज़् हैं कभगारम आप लेगई वह को बहुत देते हैं राम जी जिनको iquलाते हैं वही जाते हैं सब नहीं जाते हैं जिनको मिला वो नहीं जा रहे हैं तो क्या कहेंगे तो वो बड़े वाले अभागी हैं, जितना कोई नहीं है, उनसे बड़ा भागी हैं, जिस दर्शन के लिए लाखों लोग चले गए प्राना हुती देदी, संत महत्माओं ने तन त्याग दिया, हमारी 500 वर्ष के इतिहास में, 500 से ज़्यादा के इतिहास में, करोडों लोगों ने जिस दर्श को देखने के लिए तपस्या की जब किया, तप किया, अंदुलन किये, नहीं देख पाए, हम उन भाग गसाली लोगों में हम देख रहे हैं, और हम जाना छोड़ दे, निमंतरन की भी जरूरत नहीं, इनिविटेशन की जरूरत नहीं है, यह वहां तो पहु कि राम जी बुला रहे हैं, जो जान नहीं, जिनको मिला और नहीं जा रहे हैं, वह अब आगे, अब आगे, मतलब जानते हो, और फिर वो स्वामी निश्चला नन जी ने कहा कि सब काम मोदी जी करेंगे, तो क्या शंकराचार जी जाके वहां थाली बजाएंगे, वह हमारे धर्म के प्रणान मंत्री, पुरिवाले मिश्चला, बहुत ज्यानी, अद्भुत, हम जगदगुरु, तुल्शी, पीठादीश, धर्म, चक्रबर्ती, पद्वे भुशन, गुर्देव भगवान के बाद, न्याय पून तरीके से कोई हम से कुछे, तो पुरिवाले हमें राम जी को देखेनए जाने है, भीलकुल बिचुप नहीं, बोले हम बडराबर, पर उतनी ही बोले, जितना आपना छमता है, क्योंकि हम ध्या नहीं है, हम तरาร, हमारे पास अतना पतब्वाल धाम हैं, हमारे सरकार अतलित बलधाम हैं, हम उनके दासान उदास है अचा वो जो कह रहे हैं कि राम जंज जी मान साहरी यह मूरक है इन्होंने राम को नहीं पढ़ा प्रभुशी राम को नहीं पढ़ा इन्होंने समझा भी नहीं धीरोदाथ ग्यानी है नहीं अज्ञानी अपने आपको मानती नहीं यह वो ग्यानी है नहीं अज्ञानी अपने आपको माननी रहें इसलिए उनकी मती खराब हो गई और भगमान इनको सद्गती दे और सुद्ध मती दे यही शुर्षे प्राथना है प्रभूशी राम को जानो पहले राम चृत मानस पढ़ो गड़ो समझो खेल ही खेल सकल निर्प लीला लीला तो करते हैं लेकर परमात्मा अमर्यादित काम नहीं किया वो ब्रह्म है जो सत्रू के साथ भी अमर्यादित काम नहीं करता वो ब्रह्म नारायन नर्वन कर आया वो एसा कारे करेगा मुर्खता पूर्ण बात है ना राम को जाना है ना उन्होंने राम को जाना है ना उन्होंने बाद मांगना ही चाहिए उन्हें बोलना भी नहीं चाहिए उन्हें तो ना बोलने का दिकार है तो जो खाते हैं वो जो खाते हैं वो लाक्षश बृतियां है उनको कोई समझा भी नहीं सकता है पस्मों के नियम है इंसानों को कोई नियम है पस्मों के नियम है गाय भूकी हो आप उसके सामने सेर का भो जी कहेंते हैं आपके प्रॉटली आपके प्राइष में प्रशाद पुरानी निया है जिसको जबते थे उन्हों को जो है सौपी थी हमारे पास सम्पत्ती के रूप में यह है figuring आपकी पास तो लोग कहते हैं कि हचा हाँ आपने प्रूरा इस दाए प्लिठी कि योjos कि लुग कह रहे हैं कि कुछ लोग हैं जो सबसे महेंगे कथा वाचक pecus और एक डोगरे जी थे जो खुद बना के खाते थे, एक थे बियेचु में, कदावाचक थे, रामकिंकर जी बियेचु में थे, आप अपने को कहा मांते, इसमें जो सबसे प्रसिद्ध, सबसे महेंगे, सबसे परे हैं, ना हम महेंगे हैं, ना हम प्रशिद्ध हैं, सिद्धी प्रशिद्धी राम जी के हम जिन की नाम से घ्र हैं hame k कुछ भी माई किस्टा रएबात महेंगी आंई सस्ते कि हमने कभी धक्षन κι अछी लगता हुआ हुआ यां को बुरा दर आधा दू है बिल्कुल रधा नहीं लगता कोई देदे yards मना नहीं करते हैं हमारे पीछे पांच लाख लोग प्रती दिन भंडारा पा हर महीने भंडारा पा रहें पांच लाख लोग एक सो इंक्यावन बेटियों का विवाए एक मार्च से आठ मार्च में उन गरीब बेटियों का जिनके माबाप नहीं है जिनका कोई नहीं है जिनकी सबसे वाले हैं अगर उनको लगता कि यह महँगा है ने कफा सब्सक्तिकर पर भीजनेशन हैं हमारी कफा ब्यापार नहीं है हम कोई एक्टर या अभिनेता अविनयկमंच और व्रक्ति नहीं और चलंगे तो बागे सुर पीट तुमारे पास आएगी, नहीं तो तुम डूम मरो चुनलू भर पानी में, तुम अरबपती निपरती, लोकपती या इंद्रपती भी होना, हमारे लिए तुम तुक्छ से एक साधारन व्यक्ति रहोगे, राम भक्त होगे, तो तुम हमारे सिर पर बैठो होगे, हम तुमारे घर चली आएगे, यह भक्त का एहंकार बोला या भक्त की वक्ति? स्वाभिमान, अभिमान नहीं, स्वाभिमान, हनमान जी जैसे, अंगत जी जैसा, रामड के सामने पैर जमा दिया, तो रामड ने भी पूछा, यह तुम्हारा एहंकार बोला, या तुम पूर्ण लग रहा है देखे तो वहां पर यग में बैठ आपको बहुत सारे लोग कि में कहा होगा कि आप बहुत सुन्दर विक्षित वाले वस्तर भी आपके और आपके कपुरू की नाम पर कंबल यह तो यह तो आपने नहीं कहा कि वह जैसे सुदामा से और राम का करे एक भूलते हैं अपनी मती से सबकी द्रिस्टि किसे को सून्दर दिखाएदे दिखाई दे तो किसी को पाखनी दिखाई दिखाइदे हम दौनों evenly कि शांदर को नहीं देख का एं दूसरों को देखने चले हैं कुछ वह अन्की मती है और कईयों की मती डिश्टर्ब हो जाती है, सुमती नहीं है उनके पास, इसलिए उनकी बुद्धी ऐसी एकुमत्तु अच्छा उनको क्या कहेंगे जो यह कह रहे थे कि भई विग्रह तो रहे वहाँ पे रामलला का, है तो फिर मूर्ती की पेश्था के विग्रह है पर दूर स दर्शन हो पाएं उनको क्यों ने कहा कि विपक्स के लोग है रामलेना के क्या जरूरत थी मूर्ती की हमारी मती अगर आप पूछो हाँ आप ही की मती पूछ रहे हैं बहुत जरूरत है रामलेना छोटे तो 500 साल तक परेशान किया अब थोड़ा बड़े हो गड़े ठिकाने लगे रहेंगे आप यही तो ना आप जब इस्तवाल करते थे ठीक आने तो लोगों को डरा देते हैं पिर नहीं है यह सिर्फ प्रभाव बताना है कि वह जब एक बाड़ में समंद्र शोक सकते हैं तो तुम्हारी नानी याद आ जाएगी सिरे सावधान आज यह कथा में आज पर दो ने दिया कि राम अहीं के वर प्रींट राम तो अच्छा लगता है लुझा नाम जपत मंगल दिसी तसुं गभावन कहते हैं ब्हाव का भूंकाऊं में तो यह तक्षार है लेकिन वरतमान समय में भाव के साथ-साथ सवरी के भाव की आवशक्ता है अच्छा आप बार बार यह कहते हैं अब घञ नहीं तो यह कौन घर धूशन जो आपको बार बार दिख रहा यह देश अपना है pray आप अब हमें पता नहीं कि आपने सुना नहीं हमें तो बहुत दिख रहें ऐसे खरदूशन एक कना बताई हैं सब कुछ है राम राजी की स्थापना की और भारत बढ़ रहा लेकिन राम चरतमानस को फाड़ा जा रहा पाल घर के संतों को मारा जा रहा रहा राम को कालपनिक बताया जा रहा राम के उपर उंगली उठाई जा रही राम मंदर नहीं विद्याले अस्पताल बनने चाहिए नोंने कभी यह नहीं का मस्जिद की जगह अस्पताल बनने चाहिए यह चर्च की जगह विद्याले बनने चाहिए राम मंदर की जगह अस्पताल बनने चाहिए यह खर्दूशन नहीं तो कौन है यह रामर के खांदान के नहीं तो कौन है जो राम को मासाहारी कहते हैं जो राम के होने के सबूत मांगते हैं अरे राम से तू नहीं है राम से तू है यह जानने और समझने को मजबूर नहीं है समझने को तैयार नहीं यह खर्दूशन के आपहां हम करोध भी नहीं हम कट्र भी नहीं अतिक्टर राम जी के शぇ और हम प्रुभु शी राम की आवहिलना नहीं सुनागे हैं हमे तो यह उसे कहते हैं कि सामनजस्य का बिल्कुल ह budu नए सामनजस तो बैठा लेना चाहिए है और पर साम आयए से ना बने तो सामन जस ना बैठाने बाले को मिटा देना चाहिए इतने लोगों को कुछ शुधर जाएंगे कुछ सिधर जाएंगे और अगर दिश्टे से सबको समय दिश्टे से सबको देख लिया जाए तो क्या दिया अच्छा हो जाएगा बस बो राम मंदिर की स्वागत कर लें तो क्या बुरा हो तो सुप्रीम कोट ने कह दिया तो अब तो सब ने मान लिया अचाहिए एक बढ़ तो राम चरित मानस को फार कर क्या लगता है कि राम के चरित्र को या राम के नाम को या राम के अस्थित्तों को कम किया जा सकता है कम नहीं किया जा सकता है प्रदाख पोंचाया जा सकता है प्रभाव तो घटाया जा सकता है राम मिटे नहीं पर 500 सालों जोपडी में तो रह थी थी हमारी आस्था उनसे भाई हमारा बाप है अगर वीमार पड़ा या जोपड़ी में पड़ा तो बेटों को तो दुखोगा साधाब भी एक पिता के पुत्र है, तो आपको कश्ट हुआ होगा, यह परम पिता हैं हमारी, हमें तो कश्ट हुआ, इस देश का नायक है, और किसी को अगर कश्ट नहीं हुआ, तो यह उसकी दुर्दसा की बात है, तो यह बात सही है कि हमारे आदिपूरुश या हमारे पित वही है हम सारी उनकी संतान है ये बात आप सब नचावत राम गुसाईं बंधो कीट मरकट की नाई सब के राम है राम के सब हैं पर जो बेटार बाप को भूल गया उसको परचय करवाना गुरुओं का काम है वह हम अपना काम निभा रहे अब निभा कैसे रहे प्रेम से भी चमतकार दिखा करेके भी जरूरत पढने पर उनके तर्क को काटकर बाणी को बान बना करेके अब बस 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 यही ठीक है लेकिन तीर को उठा लेते हैं आप यह तीर ना उठाय करें कभी हमने तीर नहीं उठाया बानी को बान बनाया है बीना भी बनाया है ये मत भूलना ब बहुत शंदर शिविंग माइंड है आपका इसलिए आपको यह तारीफ आकरशन के लिए भी नहीं नहीं यह भी हम बहुत राम कथा किये और यह वीना वी हमारी बानी है और भी हमारी बानी हम राम भक्तों की बताना चाहते हैं कि केबल बिद्धि बार्चाय कराना प्रभु बात हो रही है संदर्व याद आया 1960 के असपास का है वो एकदम से बात चीत में ध्यान आ गया विनोबा भावे जी 1960 में गए और जो डकए दस्यू थे बीहड में गए और उन्होंने उनको कहा कि बुख्यधारा में आये और उन्होंने एक पंक्ति जो मैंने उसमें आपको दृष्टी नहीं हो सकती किया यह दृष्टी हुई है इस दृष्टी नहीं बहुत कमाल किया है तो बहुत से मुसल्मानों ने राम मंदिर का श्वागत किया है पर इसके दृष्टी के बाद भी बहुत लोगों ने राम मंदिर का बिरोद किया है इसके बाद भी बहुत ल इस विनोवा भावे की वार्था उससे न कोई लयना देना लए सामधाम के आदमी नहीं इन दंड के आदम राम जी का ये प्रभाव है राम जी का शरट्र का ये सद्दानत है राम जी पहले बिनाय करते हैं जब बिनए से नहीं मानता है तो प्रभावत लाते हैं फिर बान उठाते हैं और एक आपके लिए राम की संधर मेंगाते हैं आपके लिए कौन सी पंग्ति जो सब्छक्रा आपको दो जुआ करती है राम के संदर में या पूरे हमारे लिए राम से मानस की एक पंक्ती बहुत परीय आराम के संदर में किसे संदर में हमारी ल falar यह लिए तो मोरा करो सो बेग deg द़न सरेंडर सीधा नागती कहानी कत्म मेरी गाडी तेरे तू जाने, तिरा काम जाने, हम आ गए, चाहो तार दो, चाहो मार दो, जो मन करें, सो करो, हम तुमारी प्रयसी, तुम हमारी पुत्र, तुम हमारी पिता, सब नाते, तुम संग जोडे, नेह लगाई तुम से, अम हमारा कोई लेना दे, हमारा अधिकार खतम हो गया है, अपनी जिन्दिगी का, तो हमें ये लगता कि वो हमसे ऐसा करवा रहा है, हम कर लें, तो चमतकार जो आप नेकशद इस्तमाल किया था, वो चमतकार इसी संदर्ब में करते हैं, या होता है, राम जी के लिए, करवाते हैं, हमारे पास गौड गिप्चिटे, हमने कोई तपस्यानी की, हम इशुर नहीं, हमारे पास कोई ऐसी शिद्धी नहीं, हम कोई महत्मा भी नहीं, हम तो एक दासानू दास हैं, गुरु जी ने जो हमें दे रखा, उस पुर्शाद का प्रभाव है, कि लोग आते हैं, हम उनके मनो भाव के बारी में बता देते हैं, यूं कहें, तो डमरू बजाना, डमरू बजाकर लोग आते हैं, उससे हम उने राम से जोड़ देते हैं, हमें अच्छा लगता है, कि किसी बिछड़े पिछड़े को, हमें पता है, हम भारत को सुधार नहीं सकते हैं, होस्पीटल बंद नहीं करवा सकते हैं, लेकि चार विखरे हुए लोगों के चेरें पर मुस्कान ले आए, हमारा काम हो गया, ठीक है, लेकि जब आप ये करते हैं, चमतकार, तो बहुत सारे लोग कहते हैं कि सनातन धर्म का तो जो विराठ स्वरूप है ना, जिसमें प्रकति पूजा है, सूर्य है, चंदर्मा है, नक्षत्र हैं, ग्रेह हैं, उनकी आ मस्कार करने लगते हैं, और लोग सनातनी को लगता है कि यहां पर आप डोर नीचे कर देते हैं, लकीर उपर करने के बज़ए नीचे कर देते हैं, बेतुकी बात है, हम जैसे को दैसा, सठी साथ्यम समा चले, वो फूंक लगा के ठीक करते, लोगों को खुदवाते हैं, हम लेकर के आगए, हमारे अनमान जी का भी तो प्रभाव देख लो यारो, तो मैं धरम बदलने के क्या ज़रूवत है, बस यह प्रियोजन है हमारे सनातन के इस चमतकार, तो इसके मलब यह है कि अगर वो उधर चमतकार दिखाते हैं, तो हम भी दिखाएंगे, वो भी रियल व उनके पास क्या है, वो जन है, पर अपना बाला तो हमारे पास जो है, हम इश्वर नहीं है, भगवान या महत्मा या सिद्धी नहीं, पर जो है वो किसी से कम नहीं, इतना कह सकते हैं, जो है अद्भुत है, जो है वो? अद्भुत है, उधर देखें एक बार फिर से यह बात अब अच्छ होई वो राम कथा का प्रभाव भी यही होता है कि जो है संत महात्मा जो पैर अपने अंदर कर लें तो उसके बाद उसके सुनने का प्रभाव कुछ और बढ़ता है है तल्रीजी लोग कह रहे हैं कि सवाल यह पूछ है कि सियासत जो है उसमें रां को लाने कि क्या फिर Button विपक्ष तो अकसर यह बात कहता है वह जो राम को सियासत मे लाते हैं दो दंड है धरम दंड राजगंड धर्म से राजनीती चलती है राजनीती से धर्म नहीं चलता एक सिध्धान्त पहले ये समझ ले राम से राजनीती है राजनीती से राम नहीं है भारत के जगे हुए लोगों को इस सक्कर सुगर रूपी परेज से बचना है कि राम राजनीती का विशय नहीं आस्था का विशय राम बोट बैंक नहीं है राम पावर बैंक है राम किसी की बापोती नहीं है राम व्यापक है राम सहज है सरल है सुशील है सुजान है लेकिन सब के 16 गुण है, पूरे संपन है, लेकिन सब के, सब के, तो फिर विपक्ष के भी है, विपक्ष के भी है, तो आप फिर वो सवाल की उठाते हैं कि अगर वो गंगा में डुपकी लगाएं, वो अगर जनिवु पहने, वो अगर महा कालेश्वर गाने, हम ने नहीं कहा, लोगों ने का ये राजनेतिक विशे है, ये टिपणियां राजनेतिक है, एक दूश्रे को नीचा दिखा कर खुद को शुपरपावर बनाना, ये राजनीती है, और सत्रू की भी महमा गाना, ये धर्मनीती, ये हमने राम जी से शीखा है, अपने आचारे चरण से ये सीखा है, तो रप्पे भी नहीं ले जा रहे हैं हमारे तो कुछ हिंदू भी आगी के लगे अपने अपने ठटरी के बरे नकटा ना काटने ही हो गहें अपने जो अपने होकर जिनके पुर्वच राम की पूजा करकर के मारगा है जिनकी माता जी सी राम चंद्रकपालु भजमन से प्राता काल का प्रारंब करती थी वो कह देते राम की प्रमार देओ ठटरी के बरे हमारे दो अपने हमारा सिध्धानत इनके विचारों को बदलना है और काम पर शियासत नहीं होनी चाहिए तो इस देश का एक करेक्टर है मूल है यह मासाच है कि मैं तो खुद कहता हूं कि इस देश के जो नायक है लोक नायक है सांस्कितिक पुरुश है अगर आप नहीं वानते हैं भगवान राजा मान लो लोक नायक है तो एक शब्द हमने 47 म बात करते हैं बिल्कुल परहेज नहीं है पर शेकलर का मतलब राम बिरोधी नहीं बिल्कुल नहीं शेकलर का मतलब कृष्ण बिरोधी नहीं है शेकलर का मतलब साधूशंत पाखंडी नहीं शेकलर का मतलब यह पाखंड नहीं पर दूसरों को गाली भी नहीं है यही हम इनक कि फाड़ो और जलाओ सेकुलर का मतलब ये भी नहीं है कि आप जो है मंदरों के उपर टिपनिया करो या मंदरों को धुस्त करो सेकुलर का मतलब ये भी नहीं है कि सनातनी बहु बेटियों को प्रायोजित तरीके से फसा करके उनके 35-35 टुकडे करो और शेकुलर का मतलब ये भी नहीं है कि आप पागिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाओ शेकुलर का मतलब ये भी नहीं है कि राजनीती के लिए तुम राम के हो जाओ फिर रामर के कांदान के बन जाओ Secular का मतलब यह भी नहीं है कि तुम कुष्ण की Hollow had कंञ्द सिंङन का मतलब, क्षास का मतलब यह भी नहीं है, कि तुम समय के साथ सभी मजभरों की हो जाओ, Secular का मतलब है जिसे जो अच्छालगे सुमाने! अपने अपने राम Secular का मतलब है, तो आपने आंतिम वाक्य बोला कि अपने अपने राम तुम्हारी आस्था उस पे रहो डटे रहो भे जी जग हम नहीं है जाप बिरोधी पता नहीं भारत के लोगों ने हमारी चबी क्या बना रखी है अगर बनता है तो क्या बुराई हम बेलकम कर रहें बिभीशन को जो लुकर बोले कान में भेद लेने आया भेद लेन पठवा दससीजा बेद लेने आया है मारे जाएंगे हार जाएंगे राम जी कहते हमारा सिध्धान थे सरण में आया है वो भेद लेने आया अब वो मारने भी आया है तो हमें मौत सुईकार है पर सरण में आये हुए को मरन नहीं हो कि अब कोई आ जाए कि हमें हिंदू राष्ट सुईकार करना है अब इचारे पागस्तान वाली वैसे ही कंगाल है तो हम मना थोड़ी कर देंगे आओ यार वेलकम टू यू माइडिया अच्छे संबंद होने चाहिए बेज़िजग अगर वो बना रहे हैं तो बना रहे हैं तो कायदे में तो फायदे में कायदे में नहीं आप संदेह करते है बीलकूल हम तो साथ देख भाई रजग लागा सुगरसे परेरें आसा नहीं हो सकता है आप रसगुला कई सुगरसे परेरेक्र तो लोग कहते कि сами जिस में सिंद बनेगा कैसे बिज कैसे बनेगा कि से सन्नहना किया जाए और जब हमाना जाए कि इसमें कि भाई यह हमारे देश का लाश्टर का यह बीए पुरुषाय यह Siresi है और इस पे कहीं कोई भेद नह reviewers होना चाहिए हैं दोना तरब सो हाँ प्रेम एक तरफा होता है तो वो प्रेम नहीं होता एक तर्फ होता है प्रेम तो योग से है जितना हम चाहे प्रेखता होगी आज़र अगर शादी जिसो कह रहें कि ये लव जहाद है ये रास्ता नहीं है विल्कुल भी नहीं है शाधी रास्ता थोड़ी प्रेम रास्ता है साधी भर क्यों प्रेम के बाद अगर शाधी हो जाए दोनों तरफ होना ची है हिंदू बेटियां ही क्यों कुछ धर्शे भी तो आनी चाहिए आप तराजू जब पकरते हैं तो भाजू पीच में पर रहे आप तराजू दीरे से डंटी मार देते हैं अप दोनों पक्षो को लेकर चल लेकिन हम ने का न हम सत्त बोल नियाय पून बाद बोल रहे हैं आप कहते हैं रोटी बेटी एक हम हां कह रहे हैं उधर से भी तो करो आप भाईचारा के नाम पर गरब मैं घुश्क करके नियंभ बुरा लगा तो आए नैं ने नहीं बुरा की बात मैं तो कहरा हूं ने तो साथ बोलता हूं कि दोनों तरफ बन रहा है और आप जा रहे हैं वाइस को अधुतानन निमंत्र जब मिला तो पहली प्रतिक्रिया क्या थी आपके निमंत्र हमें मिला तो हमें लगा कि ये बागिश और हनुमान जी के लिए निमंत्रन आया है कि तुम मत रहे जाना हिंदू राष्ट का विकुल तुमने जो सी लाइन चेड़ी ज्यान बापी कर्शन जन्म भूमी कि शंस्कृत में संस्कृति संस्कृत का प्रचार और लोगों की सद्विचार पर हिंदू राष्ट की आत्रा हमें कागच पे नहीं चेड़ी दिलों में चाहिए आप यह कहते हैं कि संविधान में वह लिखा है त हमारी पीडी दर पीडी और इस भारत में रहने बाले प्रतेक व्यक्ति को करना अति अन्वार यह हमारा धर्म है अब संविधान इसमें कोई संद्विधान मैं पूछी लेता हूं एक सवाल आपसे ऐसा क्या करें वह सामने वाले जिससे आपका मन मान जाए कि नहीं हाँ यह अन्हाई नाण पकष के थे दोनों पक्ष को वह लेकिन जो थे डेश आजन लक्यागो गया सेत्वार्ण रहें आस्तण तक भीक्ति यह अमें आपके यह आपके लिए हमाख़बर से चलेगा खनेगा घंधी वा बावर से नहीं रगुबर से गांधियPod से वृदे गैदी नहीं molar रामहा गांदी राष्ट्ट्टू के भी राम हैं मातमा गांदि रॉच्टू पिता के भी राम है सब के राम वह इतना बढ़ा वह एक बाराम भांबग। यह जोब गोली लगता है है कोई दोस एक नहीं ऑow उन्हें कि अब आ पर यह है हम एकपक्षीन हैं हम न्याय पूर्ण तरीके से बहात करतтесь मैं ident stuck sa생 और एकप्रज़ता संपर्भुता खंदत और एकशाब और है और इक आज या ताउर उससाना प्रयाएग dispers समयक, समरस्ता, एकता, अखंडता, संप्रभुता, तो आपने इतने सवाल, मैं बिल्कुल एकदम अंतिम छोर पे आ रहा हूँ, इतने सवाल उधर उठा दिये, जातिगत करना क्या है, फिर, और बुर लो कुन, जातिवाद बढ़ाना ही कैंसर है, जातिवाद करना ही कैंसर है आप इसको किस तरह से देखते हैं, हम तो बे फिजूली का टाइम बरवाद करना सोचते हैं, आप बेरोजगारों की गड़ना करवाओ, भूके कितने मर रहे हैं, इनकी गड़ना करवाओ, कितने लोगों पर मकान नहीं हैं, इनकी गड़ना करवाओ, कितनी जगों पर अत्य चार हो रहा है अन्याय पूर्वक्र जैल में डाले जा रहा है रोग इनकी गड़ना करवाओ यार कितने किसानों के घर लुट गए फांसी लगा ली करज में इनकी गड़ना करवाओ तो मैं गड़ना करवाओ तो मैं गड़ना करवाओ जो विचारे नौकरी के लिए तरस तरस के मर गए तो मैं गड़ना करवानी ही है तो जिनके गाउं में पानी और सड़क रोड लाइट नहीं है उनकी कब गड़ना करवाओं गया कब गड़ना करवाओं के इतिहास कितने पड़ाया जा रहे हैं उनकी कब गड़ना करवाओं के अकबर के इतिहास पड़ाया जा रहा है इनकी गर्णा करवाओ, वहां रामराज स्थापना की बात करते आप, और गर्णा जातियों की करवाओ, गरीबों की बेरोजगारों की गर्णा होनी चाहिए, इस टाप डेम कितने बनने चाहिए, इसकी गर्णा होनी चाहिए, किसानों को पानी कितना मिलना चाहिए, इसकी गर पाई, trauma center भी ठीक नहीं है, emergency cases के लिए भी ठीक नहीं है, हम जहां रहते हैं, वहाँ पर पानी की विवस्ता नहीं है, हम जहां रहते हैं, जिस गाओं में, world tourist place बागे सो धाम है, world tourist place, every, ऐसा कोई देश जो भारत से मित्रता रखता है, उस देश का आदमी ना आया हो, आज तक, लेकि उस देश के अंदर का कस्ता हाल, उस गाओं के अंदर का कस्ता हाल, सडके नहीं हैं, कीचर में भकते चलते हैं, दंडबती पर कमा लगाते हैं, कीचर में, बसाते हुए बापसाते हैं, फिर नहाते हैं, दर्शन करने के बाद भी नहाते हैं, क्योंकि चलने के लिए पेहुचनी होगी अगर वो समझ деньги चाहिएंगे और ना समझ वोंगे तो इनको तो रामा भी संधा सकती कि में बहुत फेक्रेतों निया किसी को इसी बातों पर लोगों को हमसे व्राइन कहां कि मुसल्मानों से या क्रुष्ट्णिटी से इतना ज्यादा परिशानी नहीं हुई जितना हिंदूओं में रहने वाले दोगलों से अब आप ये शब्द इस्तों मैं ये शब्द तो नहीं कहुंगा उन्से भी जिन्हों हुए ने तला पर पानी प्रतिबंद लगाया कुम पर पर तुन बलाया घोड़े पर चणले पर प्रतिबंद लग जाया शादी में बैठ दें सकता उन से हुई हमको लगता है कि इस देश में लोगों ने समझाने राम राज्य को ना राम को जिन्हों ने ये किया मुर्खता पून किया हम इसके वेरोध में हैं लेकिन सबके अपने-पने कायदे हैं लेकिन आपको जो अधिकार है कुछ अधि की पतानी होना चाहिए बेजिजग और आज आज आगर राम सबके थो एक सब्सक्राइब हम रहा है हमारी मांग तो बहुत अदूथ हुई जब हमने मांग कियो किसी ने हमको चर्चा कि बहुत बड़े भारत के ब्यक्ति कि आप क्या चाहिते हैं उनका राम मंदिर में कुछ सब समाजों की लोग रखो पुजारी की रूप में तो उसकी आखेंड़ डबा गए कि आप ये क्या बात बूल रहे हैं आप हो कौन हम नहीं का हम ब्राममड है पर हम हिंदू है और हिंदुस्तानी वाशी है सब जाती का एक एक दो दो ब्यक्ति रखो उसको भी आरती करने का अधिकार है आरती पूजा करने का अधिकार सबको है किसको नहीं पर जो परंपरा है परंपरा का पालन वेदफाट नियम प्रोटोकॉल जिस पद्धती से सास्त्रवनोय पूजा बतलाई है उस पद्धती का अनभाव किसे वहां पर बैठे हुए गुरग यह राम मंदर का ट्रष्ट भी है यह योगग यह योग का अगर सब पास हैं तो सब को अधिकार आप मानंते हैं कि यह आला हिस्सा नहीं को हैं कोई भी हिस्सा हमारे लिए आपर चलता जो हम्हें अधिकार बोलने का किसी के ऊपर अधिकारा हम नहीं झता सकते हैं कि किसी के उपर हमको पर अधिकार नहीं जता सकते हैं के आप हम से हे परशन नहीं करें आपको सेट मिली यह प्रशन करने की तो आप करोगी हम मारे आ Sultan SH, सबसे जादा परिशानी अगर हुई तो ये इसी जाती ववस्था से हुई जाती बात से हुई हुई सबसे जादा जाती बात से हुई हम तो भारत अखंड़ता की बात कर रहें एकता की बात कर रहें क्यों कर रहें क्यों भाग रहें और इसका एक सलूशन जाती गरना नहीं है जाती गढ़ना अगर होता तो कहीं अभी अबने सुना है आपकी नियूज ने दिखाया होगा कि किसी प्रदेश में जाती गढ़ना हुई है वहाँ सॉलूशन मिल गया होता है मिल गया होता है साहिद बिहार में एक दो सवाल बस उसके बाद चमतकार आप जब करते हैं तो आप यह मानते कि चमतकार जो है वह ज्यादा महत्तुपुर्ण आपके पूरे जीवन में रहा या आपका जो कथा वात्चन है भगबत करपा गुरू करपा चमतकार से लोग अट्रैक्ट होते हैं नमस्कार करते हैं चमतकार एक विवस्था है लोग हमाई पास चमतकार नहीं है हमाई पास तो समाधान है गुरू करपा का क्योंकि हम जादूगर नहीं कि ताली बजवाने के लिए हम आपको आपका नाम य जैसे बहुत सारे लोग इस तरह से पर्ची निकालते हैं ये करते हैं अब सब कि अपनी अपनी पद्याति हैं किसी के बारे में कुछ कह नहीं सकते हैं सबके उपर भगवत करपा कुष्णा कुष्टो लाइट है तब तो चार लोग उनके पास हैं अब जादा हैं कम हैं ये निर्णे हमारा नहीं सब पे कुष्णा कुष्टो करपा है। अप यहां बैटे आपके ही नाम का आदमी होटल में प्लेट साप यह था तो आप पे कुष्टो करपा है कि आप दीरणे करशन हससास्त्री से किस्ष्टो है भाईया जी कह मैं हाथ जल से बैट वह enfin क्भी आतोड़े जल सिर्वें नहीं बोलते आप कैसे हाथ जंवार से इस प्रषनपर कि नहीं बोलना है हमने कभी बोले ही नहीं कब बोला किसी के ब्रोध में बोला जिंगी कि अव हमारे तो कूट-कूट रंग-रंग DNA में खुन-खुन ब्लड-ब्लड में सनातन जला हुआ है और राम का प्रचार जला हुआ हम राम के प्रचार को करके ही मानेंगे रामत को हम जन-जन में जगा के ही मानेंगे रही बात आप जो शंकेत करना चाहे रहे किसी से कोई विरोद ने किसी से कोई दिक्कत ही ने हम तो कहते हैं जिसमें छंक ठाहन हो in पाखंड ना हो, खरपा हो, तो हमारी दम जितनी है, हम उतना बोलते हैं. और सनातब को इस से कमजोरी नहीं होता है? दिक्कत ना हो, कमजोरी हो सकती. हमारा अकसर एकांत यह कुश्चन है खुद से, हम अकसर अपने से कुश्चन करते हैं, आपको हम पहली बार बतार हैं, किसी को हमने आज तक नहीं बोला, हम अपने आप से कुश्चन करते हैं, कि तुम्हें क्या परहिज करना चाहिए, तब हमारे भीतर का धीरंदर कृष्ण बोलता है, बेटा, तुम से अगर एक भी भूल हो गई, तो दसों सालों तक कोई करना, जो पाखंडी है, उनकी तरफ इशारा है आपका, किसी पाखंडी है कौन, हमारी नेजन में हमें कोई मिला नहीं, और जो है परणाम परमात्मा उनको देता है, यह सारा खुद की तरफ है, कहीं आप हमको तो नहीं पाखंडी कह रहे हैं, नहीं मैंने एक शब्द भी नहीं बोला आपको, तो पर पोटली घोली जाया है, मैंने एक बार भी ने, आप डरा देते हैं वी चीज़ में, वी चीज़ में आप हमें को भी डरा देते हैं, लेकिन मुझे एक सवाल आप से पूछना, बच्पन के एक दोस्तिया जो आपको याद आती है, जो लगता है क कि शायद किसने कभी नहीं पूछा, कभी कौन से ऐसा छण जो आपको, हमसे हमारे बारे में किसी नहीं पूछा, जो बाते हैं सब अपने बारे में पूछते, और इसी में हमारे सोला साल गुजर गए, और बस हमारे बारे में हम सब कोई नहीं पूछता, हमारे इस मर्तियों वह सब अभाव की ले, इस मुर्थियां, अभाव की ले, अब तो ठीक है, उनको याद करते हैं हर पल, हम उसी खोई हुई जिन्दगी में रहते हैं, हमको बहुत मुझा आथा, हम बहुत inside आदमी हैं, outside हमारा कुछ है नहीं जाता हैं, inside हम जीते हैं, किसी से आपको लगता कभी भी हम किसी का विलोधने करते हैं मैंने इसलिए पूछा क्योंकि जब आप आभाव शब्दे इस्तमाल करते हैं और आज आप खड़े हैं जब शिकर्पर हैं शिकरस्त पुरुष हो नहीं है ये भगवत करपा है भगवत करपा गुरू करपा जहां हम खड़े हैं ये बहुत खतरनाब जगे हैं पक पक पे गिरेंगे और गिरेंगे तो लॉटके ओठेंगे अब हम बहुत खत्रे में खड़े हैं परिवार भी दूर हैं विरोधी ताक्तें भी भयं करें मौका सब को चाहिए इर्शा करते हैं लोग आपसे खूब मज़े से हमारे इर्शा किसी से हमसे लोग कॉंपिटीशन करते हैं मज़े की बात यह है लेकन हम उनको भी धन्नबात देते हैं कि वो हमको सिक्षा दे जाते बुजब भी बोलते हैं आज पास की टीम हमें वीडियो दिखाती है अब आपको लगता है बिएसर सही समय है कि आपके साथ कोई साथी होना चाहिए जीवन साथी का क्वान मैं गुरु ने क्या कहा था कि इस वर्ष के बाद ही गुरुदे भगबान ने कहा था कि विवाय करना है ताइम कोई एक फिक्स नहीं कि अब यह कह नहीं सकते हैं अगर हो जाए तो कल के दिन कौन ये वीडियो जूटा बने लेकिन इतना लावन है उसमें इतना इतना समयता है कि यह प्रश्ण जो है हमने उसी लिहाज से किया हम बहुत सहज द्वास माता पिता जवाग्या देंगे और हां उसमें बरात वालों का भाईया जी कहन हो जाए हां अरे जब वो तो जहां सौ लोग वहां भाईया जी पहुंच जाएंगे अंतिम सवाल दो तीन जल्दी जल्दी खतम करते हैं बिल्कुल क्योंकि पीछे भीड़ है आपके 24 की यानि दो हजार टुज़ेरो टूफूर की जो पर्ची चुनाओं की निकलेगी वह क्या कहती है आपके हिसाब से पर्ची जो निकाली जाएंगे है निकाली जाएंगे यह सब्द देगा वचंद देगा संकल्प पत्र देगा जो भारत को विश्य गुरू बनाने की और अगरशरी होगा जो भारत की जनता का कल्यार हिद करेगा भारत के लोग उनको बोट रहे हैं इस समय में मौझूदा समय में किसको लगता है कि आप ताजनिती पर कोई टिपड़ी नहीं हमारी क्योंकि दोनों लोग आपके तालाब में आते हैं पानी पीने हमारे तालाब में नहीं पर बागिश और हनमान जी के तालाब में सब आते हैं हम भी वहाँ पानी पीते हैं हम तो सिर्फ रस्ता दिखाते हैं ऐसे पीना चाहिए तो दोनों को आप विजाई भव कह देते हैं और जीता तो उसमें एक हाथ उठाते हैं किसी को दो मैं इसके लिए दूसरे इंटर्विव के इंदिजार करूंगा और जब मैं यही पहला प्रेशन पुझे वह दूसरा हाथ इसका मंदर भी है मत समझ ले ना कि जो जीत जाए उसी पर उठाए हम यह ना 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 मैंने यह नहीं कहा यह आपने कहा है तो दोनों हाथ इसको उठात पर राजनेताओं पर कोई भात नहीं करते हैं हमारे पास उनके लिए कोई सब्द नहीं रहूल गांधी निशब्द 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 बोलेंगे नहीं तो नि भारत यात्रा कर रहे हैं निशब्द राजनेताओं पर हम बोलते ही नहीं किसी पर नहीं बोलते हैं आप किसी के भी बारे में राजनीती से संपन्य कि राजनीती से संपन्य कि लो केते हैं कि आपके बारे में कि आप बहुत जबरदस्त मार्केटिंग के भी आदमी हैं बिजनस आप समझते हैं और टेलिविजन बहुत अच्छी तरह से जानते हैं लोगों का यह ज्यान और यह भ्रह बहुत अच्छी तरह से समझ लिया उसमें से लोग कहते हैं एक आप भी हैं योग टेलिविजन को बहुत अच्छी समझ हैं यह नहीं हम बहुत ही सहज बस जीते हैं आपने कहा के इंटर्वियू लेना है कोई तैयारी नहीं बैठ गए इंटर्वियू लियो जो नियायपूर् और शाइड ट्रांसपेरेंसी बहुत भैतरीन है इसलिए साइद लोगों को लोग हमारी लिए नहीं आते हम जो बोलते शत्त है उसके खरीदार है इस दुनिया में जो शत्त बोलेगा उसके खरीदार निश्यत होंगे यह तो सच है कि इस पोटली में बहुत सारा चीज़ें है बहुत आशिरवाद है बहुत पूर्णे है बहुत प्रताप है बहुत तपस्या है प्रभु इस तपस्या को आगे अक्षून रखे किसी की नजन न लगे नहीं लगे वहीं मैं कहा आख्षून रखे और यह आगे बढ़ती रहे लेकिन यह बात सच है कि यह दो हाथ किसके के लिवी आशियवाद के लोत आए यह प्रेश्ण जरूर है गया लेकिन इसको फिर कभी कसी दिन के लिए मुलतर्वी करते हैं उसमेंभी जवाब नहीं देंगे देखेंगे यह बात सच हैoj आप alternator और राम, आयुध्या में मुलाकात होगी हाँ पर समुदाय बहुत ज़्यादा रहेगा मिलैंगे सीता राम होगी सीता राम होगी आप से बहुत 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 आपका अभाद आप को बहुत साले